नमस्कार बच्चों, आज हम बात का सफ़र, बात का सफ़र, बात का सफ़र के question answer करेंगे। इस कहानी के question answer हम करेंगे। ये कहानी है पृष्ठ संख्या 47 पे, कक्षा पाँच, विषय हिंदी की बुक रिमझिम के पेज नंबर 47 पे ये कहानी है बात का सफ़र। इस कहानी के प्रश्न उत्तर बुक किताब में नहीं दे रखे, मैंने इस कहानी के प्रश्न उत्तर मैंने खुद से बनाए हैं, स्वयं से बनाए हैं। और चलो स्टार्ट करते हैं। उस इससे पहले मैंने इससे पहले मैंने ईदगाह ईदगाह जो कहानी है उसके question answer भी किताब में नहीं है। मैंने इससे पहले ईदगाह के question answer बनाए हैं, लगभग 25 question answer मैंने बनाए हैं ईदगाह के। वो आपको प्लेलिस्ट का नाम है हैशटैग class 5 hindi. इस प्लेलिस्ट में हैशटैग class 5 hindi में आपको ईदगाह के लगभग 25 question मिल जाएंगे, जो कि बुक में नहीं है, मैंने खुद से बनाए हैं। चलो आज हम करेंगे बात के सफ़र, बात का सफ़र के question answer स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे, हाँ, कक्षा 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 पाँच, हम्म, हो गया, ओके बेटा। कक्षा पाँच, विषय हिंदी, बात का सफ़र, भाग एक। ये एक ही पार्ट में, एक ही पार्ट में सभी question answer ख़त्म हो चुके हैं। तो सेवन question मैंने लिए हैं, लगभग सेवन question. तो part वन ही इसके आएगा, बात के सफ़र का सिर्फ part वन ही आपके सामने आएगा। पहला question है बेटा, प्रथम question, question नंबर वन, कुछ ऐसे तरीकों के नाम लिखें जिनके माध्यम से हम अपनी बात दूसरों को कह पाते हैं। तो ऐसे माध्यमों के नाम लिखने हैं आपको जिसके माध्यम से हम अपनी बात दूसरों को कह पाते हैं, यानी कि हम संवाद कर पाते हैं। संवाद होता है बेटा एक दूसरे से बात करना। संवाद का अर्थ होता है एक दूसरे से बात करना।
उत्तर, हम अपनी बात दूसरों को कहने के लिए विभिन्न माध्यमों विभिन्न माध्यमों का इस्तेमाल करते हैं। तो हम अपनी बात कहने के लिए विभिन्न माध्यमों का इस्तेमाल करते हैं। उनमें कुछ इस प्रकार है, उनमें से कुछ इस प्रकार है। देख, फर्स्ट है वेब कैमरा। वेब कैमरा के थ्रू हम वीडियो कॉलिंग करते हैं। कम्युनिकेटर, कम्युनिकेटर के तर, ये वॉइस टॉकिंग हो जाएगी। कबूतर, ये इंस्टेंट जो पिछले पास्ट में यूज़ करते थे, कबूतर का इस्तेमाल करते थे एक स्थान से दूसरे स्थान पर कोई पत्र भेजने के लिए, लेटर भेजने के लिए। इंटरनेट, इंटरनेट पे आपको पता ही है आजकल फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, इन सब के माध्यम से हम एक दूसरे से संवाद कर पाते हैं। पोस्ट कार्ड, पोस्ट कार्ड भी, चिट्ठियाँ आजकल भी चल रही हैं। पिछले कुछ पाँच छः सालों में ये पहले बहुत ज़्यादा चलती थी पोस्ट कार्ड, अभी भी चलती है। हरकारा, हरकारा बेटा एक डाकिए को ही कहते हैं, पोस्टमैन को, पोस्टमैन को ही हरकारा कहा जाता है। संकेत, हम इशारों में भी अपन संकेत भाषा, हाँ, इशारों में भी हम एक दूसरे को संवाद करते हैं, बातें करते हैं इशारों में। Courier, text message, text message phone के थ्रू करते हैं। ईमेल, ईमेल भी एक संवाद का माध्यम है, इत्यादि हैं। तो वेब कैमरा, कम्युनिकेटर, कबूतर, इंटरनेट, पोस्ट कार्ड, हरकारा, संकेत भाषा, कुरियर, टेक्स्ट मैसेज, ईमेल, इन माध्यमों से हम एक दूसरे से संवाद करते हैं, एक दूसरे से बात कह पाते हैं। प्रश्न संख्या दो, वे दिन भी, वे दिन भी क्या दिन थे। तो ये एक कहानी है, इसके लेख वे दिन भी क्या दिन थे, विज्ञान कथा, कथा मतलब कहानी, के प्रसिद्ध लेखक का क्या नाम है। तो हमसे पूछा गया है वे दिन भी क्या दिन थे, इस प्रसिद्ध विज्ञान कथा के लेखक का क्या नाम है। उत्तर, वे दिन भी क्या दिन थे विज्ञान कथा के प्रसिद्ध लेखक का नाम आइजक, आइजक एसिमोव है। तो हम जो वे, वे दिन भी क्या दिन थे, उनके लेखक का नाम है Isaac Asimov. Isaac एसी मोव इनके लेखक का नाम है। वे दिन भी क्या दिन थे इस कहानी के लेखक का नाम है। प्रश्न संख्या तीन, प्रश्न संख्या तीन, वे दिन भी क्या दिन थे इस कहानी में कितने साल बाद के स्कूलों की कल्पना की गई है? तो ये वे दिन भी क्या दिन थे इस कहानी में कितने साल बाद, यानी कि फ्यूचर की बात का मतलब फ्यूचर, कितने साल फ्यूचर मतलब कि भविष्य, आज से कितने साल बाद के स्कूलों की कल्पना की गई है, यानी कि अभी देखते हैं उत्तर। उत्तर, वे दिन भी क्या दिन थे इस कहानी में डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, one hundred fifty, one hundred fifty, डेढ़ सौ, वन हंड्रेड फिफ्टी को बेटा हिंदी में कहते हैं डेढ़ सौ साल बाद के स्कूलों स्कूलों की कल्पना की गई है। तो ये वे दिन भी क्या दिन थे इस कहानी में आज से डेढ़ सौ साल के बाद के स्कूलों की कल्पना की गई है, यानी कि अभी क्या है टू टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, अभी इसमें डेढ़ सौ प्लस कर दीजिए तो ये वन सेवन वन टू, तो two thousand one hundred seventy one यानी कि इक्कीस सौ इकहत्तर, दो हज़ार एक सौ इकहत्तर साल ईयर की कल ईयर के स्कूलों में, यानी कि दो हज़ार एक सौ सात साल इकहत्तर, दो हज़ार एक सौ इकहत्तर साल के स्कूलों की इसमें इस, इस, इस कहानी में कल्पना की गई है कि दो हज़ार एक सौ इकहत्तर साल वाले साल में स्कूल किस प्रकार के होंगे, इस कहानी में उसकी कल्पना की गई है। ओके, प्रश्न संख्या चार, डाकिया कौन होता है? तो हमें बताना है डाकिया कौन होता है। तो डाकिया तो होता है पोस्टमैन, पोस्टमैन। उत्तर, पत्र को ले जाने वाला और उसका जवाब लाने वाले व्यक्ति को डाकिया कहा जाता है। तो डाकिया कौन होता है? डाकिया जो पत्र ले जाता है और पत्र का जवाब लेके आता है उसे डाकिया बोला जाता है। प्रश्न संख्या पाँच, प्रश्न संख्या पाँच, कुंवर सिंह कौन हैं? तो कुंवर कुंवर सिंह कौन है ऐसा हमें बताना है। कुंवर सिंह कौन है? उत्तर, कुंवर सिंह डाकिया है। कुंवर सिंह क्या है? डाकिया। डाकिया अभी मैंने बताया, पोस्टमैन, पोस्टमैन, जो कि पहाड़ी इलाके में डाक बांटने का काम करते हैं। तो कुंवर सिंह हैं डाकिया, जो कि पहाड़ी इलाके में डाक बांटने का काम करते हैं। पहाड़ी इलाका कौन सा होता है? जो माउंटेन एरियाज, माउंटेन एरियाज को क्या कहते हैं बेटा? पहाड़ी इलाका। प्रश्न संख्या छः, chitti ka safar, chitti ka safar संक्षिप्त में वर्णन कीजिए। तो जो चिट्ठी के सफ़र में जो कहानी है उसकी संक्षिप्त में हमें उसको बताना है उसके बारे में। उत्तर, chitti ka safar एक ऐसे सफ़र पर ले जाएगा जो अतीत, अतीत मतलब बेटा पास्ट, जो बीत चुका, अतीत मतलब जो बीत चुका, पास्ट जो बीत चुका है। वर्तमान, वर्तमान मतलब बेटा प्रेजेंट, प्रेजेंट जो अभी चल रहा है, प्रेजेंट जो अभी चल रहा है, के संदेशवाहकों, संदेशवाहकों की झलकियाँ देगा। तो बेटा जो chitti ka safar है वो आपको अतीत और वर्तमान के के बारे में आपको बताएगा। ठीक है बेटा। हाँ, chitti ka safar एक ऐसे सफ़र पर ले जाएगा जो आपको अतीत और वर्तमान के संदेशवाहकों की झलकियाँ देगा। ये प्रश्न संख्या छः। प्रश्न संख्या सात, ये लास्ट प्रश्न है बेटा। एक माँ की बेबसी, एक माँ की बेबसी है कहानी। इस कहानी में एक बच्चा होता है जिसे सुनाई नहीं देता, उसकी माँ उसको किस तरीके से समझाती है, वो दूसरे बच्चों के साथ संवाद नहीं कर पाता क्योंकि उसे सुनाई नहीं दे पा देता, इसलिए वो दूसरों के बच्चों से संवाद नहीं कर पाता। और ये, ये माँ उनको कैसे समझाती है, इस ये चीज़ें इस कहानी में वर्णन किया, इस कविता में वर्णन किया है। तो हमसे पूछा है इस कविता का मुख्य उद्देश्य क्या समझाना है। तो एक माँ की बेबसी जो क, सॉरी कहानी नहीं, कविता, कविता कविता का मुख्य उद्देश्य क्या समझाना है, ये बताना है। उत्तर, बातचीत के जरिए हम दूसरों को समझ और जान पाते हैं। तो बात करने से, बातचीत के जरिए हम एक दूसरे को समझ पाते हैं। संवाद न होने से वह दूसरा हमारे लिए अनजान बना रहता है। तो अगर हम संवाद नहीं करेंगे, बातचीत नहीं करेंगे, बातचीत को ही संवाद कहा जाता है। बातचीत को ही क्या कहा जाता है? संवाद। अगर संवाद नहीं होगा तो हम दूसरों के लिए जो दूसरे हैं हमारे लिए अनजान बने रहेंगे। अनजान मतलब unknown, un sorry unknown unknown person बने रहेंगे। तो इस कविता में से हम ये समझते हैं, तो यही समझते हैं कि बातचीत बहुत इम्पोर्टेंट है किसी व्यक्ति को समझने के लिए। संवाद इम्पोर्टेंट है किसी आदमी को समझने के लिए और अपने को उस व्यक्ति को समझाने के लिए संवाद और बातचीत दोनों इम्पोर्टेंट है। ऐसा इस कहानी, कविता में समझाया गया हमें, एक माँ की बेबसी में समझाया गया। तो बेटा आज जो ये जो हाँ बात का सफ़र है उसमें हमने सेवन क्वेश्चंस किए हैं, सेवन क्वेश्चंस आपको करवाए गए हैं। ओके बेटा, और फिर बात का सफ़र यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। सभी क्वेश्चंस आपको मैंने खुद बनाए हैं, ये किताब में क्वेश्चंस आपको नहीं मिलेंगे, तो आप प्लीज़ इनको देखें सबको और कमेंट करें कि आपको किस और पार्ट के question answer आपको बनवाने हैं मुझसे, मैं उस पर आपके वीडियो बना दूंगा। और बेटा अगर आपको अच्छी वीडियो, ये question answer आपको अच्छे लगें तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि जो वीडियो मैं डालूँ आपको वो सारी मिल जाएं। और हैशटैग class 5 hindi के नाम से जो प्लेलिस्ट है मेरे चैनल पे उसको ज़रूर देखें, उसमें सारी आपको ऐसी चीज़ें मिल जाएंगी जिसके सभी पाठों के question answer आपको मिल जाएंगे। Thank you for watching my video.